हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे क्लास सिक्स का Social Science से चैप्टर थ्री का सारांश और उसके कुछ प्रश्नों के उत्तर, जिसका शीर्षक है सरकार क्या है। बच्चों, इस चैप्टर की शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। इस चैप्टर में जानेंगे कि सरकार क्यों जरूरी है। तो पहला है, निर्णय लेने और काम करवाने के लिए सरकार की आवश्यकता होती है। सरकार विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेती है, जैसे सड़क कहाँ और कैसे बनवानी है, कितने स्कूल और रेल चाहिए, स्वास्थ्य सुविधाएं कैसे सुधारी जाए इत्यादि। सेकंड है, सरकार को कई सामाजिक मुद्दे पर निर्णय लेना होता है। उदाहरण, सरकार गरीबों की मदद के लिए कार्यक्रम बनाती है। जब दो सामाजिक गुटों में झगड़ा होता है तो सरकार को कुछ निर्णय लेना होता है। थर्ड है, सरकार को देश की सीमा की सुरक्षा करनी पड़ती है। इसे अपने पड़ोसी देशों से मधुर संबंध भी रखने पड़ते हैं। फोर है, सरकार को ये सुनिश्चित करना पड़ता है कि हर नागरिक को समुचित भोजन मिल रहा है। किसी प्रकृति विपदा की स्थिति में सरकार को प्रभावित लोगों की मदद के लिए राहत कार्य करना पड़ता है। फाइव है, सरकार को नियम कानून बहाल करना पड़ता है ताकि सब लोग सौहार्द के वातावरण में रह सकें। अब हम यहाँ पर सरकार के स्तर को जानेंगे। तो सरकार के विभिन्न स्तर नीचे दिए गए हैं। केंद्रीय स्तर का राष्ट्रीय स्तर, यह सरकार का सबसे शीर्ष स्तर है। केंद्र सरकार का काम है राष्ट्रीय हितों की देखभाल करना। प्रधानमंत्री केंद्र सरकार का मुखिया होता है। केंद्र सरकार देश की राजधानी नई दिल्ली से काम करती है। सेकंड है राज्य स्तर। हर राज्य की अपनी एक सरकार होती है। मुख्यमंत्री राज्य सरकार का मुखिया होता है। राज्य के अधीन रहने वाले मुद्दों की देखभाल राज्य सरकार करती है। जिला स्तर। जिला स्तर पर सरकार चलाने का काम सरकारी अधिकारियों के हाथ में है। इन अधिकारियों को लोक सेवक यानी सिविल सर्वेंट कहते हैं। सरकारी अधिकारी का काम है विभिन्न कार्यक्रम पर अमल करना। गांव स्तर पर, गांव के स्तर पर सरकार का मुखिया होता है सरपंच। गांव के स्तर की सरकार को ग्राम पंचायत कहते हैं। इसका काम है स्थानीय महत्व के मुद्दों की देखभाल करना। केंद्र सरकार को राष्ट्रीय सरकार कहते हैं, जबकि अन्य स्तर की सरकारों को स्थानीय सरकार कहते हैं। बच्चों, अब हम यहाँ पर सरकार और कानून के बारे में जानेंगे। तो नियमों को लागू करके ही कोई भी सरकार काम कर पाती है। उदाहरण के लिए, सरकार ने ट्रैफिक सुचारू रखने के लिए कुछ नियम बनाए हैं। इन नियमों से यह संभव हो पाता है कि कोई भी व्यक्ति आराम से सड़क का इस्तेमाल कर सकता है। ऐसा करने में उसे ना तो किसी से विघ्न मिलेगा और ना ही वो किसी अन्य को विघ्न डालेगा।
यदि किसी को लगता है कि देश के कानून का सही तरीके से पालन नहीं हो रहा है तो अपनी शिकायत लेकर कोर्ट जा सकता है। कोर्ट को उस केस की सुनवाई करनी पड़ेगी और देश के कानून के अनुसार अपना फैसला देना होगा। कोर्ट के फैसले के बाद सरकारी अधिकारियों को ये सुनिश्चित करना होगा कि कानून सही ढंग से लागू हो। अब हम यहाँ पर जानेंगे सरकार के प्रकार। सरकार दो प्रकार की होती है, राजतंत्र और प्रजातंत्र। राजतंत्र जब सरकार का मुखिया राजा होता है तो ऐसी सरकार को राजतंत्र कहते हैं। राजा के पास असीम शक्ति होती है। सत्ता एक राजा से दूसरे राजा के हाथ में वंशानुगत तरीके से जाती है। इसका मतलब यह है कि राजा का बेटा या बेटी ही अगला राजा या अगली रानी बनते हैं। इस प्रकार की सरकार के चयन में लोगों की कोई भूमिका नहीं होती है। अभी भी कुछ देशों में राजतंत्र है, जैसे भूटान और सऊदी अरब। सेकंड है प्रजातंत्र। इस तरह की सरकार में शासक का चयन लोगों द्वारा होता है। जो सरकार लोगों द्वारा लोगों की और लोगों के लिए होती है, उसे प्रजातंत्र या लोकतंत्र कहते हैं। इस तरह की सरकारें में लोगों की इच्छा के अनुसार सत्ता का हस्तांतरण होता है। आज अधिकांश देशों में प्रतिनिधि लोकतंत्र देखने को मिलता है। इस प्रकार के तंत्र में लोग अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं। चुनाव के बाद लोगों की इच्छा के अनुसार एक नई सरकार का गठन होता है। इसे समझने के लिए भारत में केंद्र सरकार के गठन को समझने की कोशिश करते हैं। भारत में हर पाँच साल पर एक नई सरकार को चुनने के लिए आम चुनाव होते हैं। पूरे देश में 543 यानी 543 संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में बांटा गया है। हर संसदीय क्षेत्र के लोग अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं, जिसे सांसद या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, जिसे राजनीतिक पार्टी या समूह को संसद में कम से कम दो सौ बहत्तर सीटें यानी 272 सीटें यानी आधे से एक अधिक आती है, उसे सरकार बनाने का मौका मिलता है। उसके बाद जीतने वाली पार्टी या गुट के सांसद अपना नेता चुनते हैं, वही नेता प्रधानमंत्री बनता है। अब हम यहाँ पे जानेंगे प्रजातंत्र का इतिहास। आज से 300 वर्षों से यानी 300 ईयर्स से भी पहले दुनिया के ज़्यादातर देशों में राजतंत्र का बोलबाला हुआ करता था। कई देशों के लोगों ने कई वर्षों तक इस बात के लिए संघर्ष किया कि राजतंत्र को हटाकर प्रजातंत्र बहाल हो सके। भारत में विदेशी हुकूमत को उखाड़ फेंकने के लिए एक लंबी लड़ाई लड़ी गई। अंग्रेजी राज के अंत के साथ भारत में प्रजातंत्र की शुरुआत हुई।
सबके लिए मताधिकार। आज लगभग हर देश के हर वयस्क को मताधिकार मिला हुआ है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का मतलब है कि देश के हर वयस्क नागरिक को वोट देने का अधिकार है। हर नागरिक के वोट की कीमत एक समान होती है, चाहे वो अमीर या गरीब हो, पुरुष या महिला हो, किसी भी धर्म का हो या किसी भी जाति का हो। अधिकांश देशों में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार एक लंबे संघर्ष के बाद ही मिल पाया। बच्चों, अब हम इस चैप्टर से कुछ प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। तो पहला प्रश्न है, आप सरकार शब्दों से क्या समझती हैं? यह सूची बनाई गई किस तरह से सरकार आपके जीवन को प्रभावित करती है। तो इसका आंसर है, सरकार कुछ लोगों का ऐसा समूह है जो लोगों के लिए व्यवस्था करती है, नियम बनाती है और निर्णय लेती है। इन नियमों को अपने देश में रहने वाले लोगों पर लागू करती है। सरकार निम्नलिखित प्रकार से हमारे जीवन को प्रभावित करती है, जैसे है देश की सीमाओं की रक्षा करना तथा दूसरे देशों से शांतिपूर्ण संबंध स्थापित करना। सेकंड है देशों के लोगों को जन सुविधाएं जैसे परिवहन, शिक्षा, स्वास्थ्य, संचार आदि उपलब्ध कराना। थर्ड है देश में लोक कल्याणकारी योजनाएं लागू करना। फोर है विपदाओं के समय पीड़ित लोगों को सहायता पहुंचाना। फाइव है देश में शांति तथा कानून व्यवस्था लागू करना। सेकंड प्रश्न है, सरकार को कानून के रूप में सबके लिए नियम बनाने की क्या जरूरत है? तो इसका आंसर है, सरकार को कानून के रूप में सबके लिए नियम बनाने की जरूरत इसलिए है क्योंकि देश के सभी लोग इकट्ठे रहते हैं और काम करते हैं, तो इस सब के लिए एक व्यवस्था की आवश्यकता होती है जिससे आवश्यक निर्णय के लिए लिए जा सके। देश के संसाधनों पर नियंत्रण रखने के लिए भी सरकार को कुछ नियम बनाने पड़ते हैं ताकि सभी लोग इन संसाधनों का उपयोग कर सकें। देश में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए भी कुछ कानून बनाने पड़ते हैं ताकि देश का शासन सुचारू रूप से चल सके। थर्ड प्रश्न है, लोकतांत्रिक सरकार की आवश्यक लक्षण क्या है? तो इसका आंसर है, लोकतांत्रिक सरकार के लक्षण है, पहला, लोकतांत्रिक सरकार का चुनाव देश के सभी वयस्क नागरिकों द्वारा किया जाता है। सेकंड है, लोकतांत्रिक सरकार को अपने निर्णय एवं उठाए गए कदमों का आधार बताना होता है और सफाई देनी होती है। फोर है, महिला मताधिकार आंदोलन क्या है, इसकी उपलब्धि क्या थी? तो इसका आंसर है, महिला द्वारा मताधिकारों के लिए आंदोलन चलाया गया था। इस आंदोलन को महिला अधिकार आंदोलन कहा जाता है। पूरे यूरोप और अमेरिका में महिलाओं को सरकार के कार्यों में भागीदारी का अधिकार नहीं था। महिलाओं को सरकार के कार्यों में भागीदारी के लिए संघर्ष करना पड़ा।
प्रथम विश्व युद्ध के दौरान महिलाओं का यह आंदोलन और अधिक मजबूत हुआ, क्योंकि इस दौरान महिलाओं ने पुरुषों द्वारा किए जाने वाले कार्यों को किया तथा उन्होंने महिलाओं को उनकी क्षमताओं के बारे में फैली गलत रूढ़िवाद धारणाओं को दूर किया और ये साबित किया कि महिलाएं केवल काम ही नहीं कर सकती बल्कि निर्णय लेने में भी योग्य है। इसके बाद अमेरिका में औरतों को वोट देने का अधिकार 1920 यानी 1920 में तथा इंग्लैंड में यह अधिकार 1928 में यानी 1928 में दिया गया। फाइव प्रश्न है, गांधी जी का दृढ़ विश्वास था कि भारत में हर एक वयस्क को वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोग उनके विचारों से सहमत नहीं हैं। बहुत लोगों को लगता है कि अशिक्षित लोगों को, जो ज़्यादातर गरीब हैं, वोट देने का अधिकार नहीं मिलना चाहिए। आपको क्या विचार है? क्या आपको लगता है कि यह भेदभाव का एक रूप होगा? तो इसका आंसर है, हमारे विचार से भारत में सभी वयस्कों को वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए। इन वयस्कों में अशिक्षित और गरीब लोग भी शामिल हैं, क्योंकि वोट देने का अधिकार का अर्थ है शासन में भागीदारी। यदि हम अशिक्षित और गरीब लोगों को वोट देने के अधिकार से वंचित रखते हैं तो हम लोकतांत्रिक व्यवस्था के अन्य मूल समानता का पालन नहीं करते हैं। दूसरे, हम उनके शासन में भागीदारी के अधिकार को छीनते हैं, जिससे वो निर्णय लेने की प्रक्रिया में शामिल हो सकता है तथा अपने और देश के हित में निर्णय ले सकता है। प्रश्न है, अखबार की सुर्खियों को देखिए, इनमें सरकार के जिन कामों की बातें की जा रही उसकी सूची बनाइए। इसका आंसर है सरकार से मांगे गए कामों की सूची। तो पहला है सरकार से कामगारों के अधिकारों की रक्षा की मांग। सेकंड है बाढ़ पीड़ितों के लिए सरकार की ओर से राहत सामग्री। थर्ड है ब्याज की दर में उछाल, सरकार ने प्याज के दाम तय किए। फोर है सर्वोच्च न्यायालय के लिए पांच और न्यायाधीश सरकार। फाइव है कोयला और बिजली विभागों के पुनर्गठन के पक्ष में है सरकार। सिक्स है सरकार ने पंद्रह हजार यानी फिफ्टी थाउजेंड से अधिक गांवों को सूखाग्रस्त घोषित किया। प्रश्न है, क्या आप सरकार के ऐसे कुछ और कामों के उदाहरण दे सकती है जिनकी चर्चा ऊपर नहीं की गई है? तो इसका आंसर है सरकार के कार्य। तो ये है नए उद्योगों की स्थापना करती है। सेकंड है दूसरे देशों से व्यापार करती है। थर्ड है खेलों के विकास के लिए काम करती है। अगला प्रश्न है, किसी दूसरे कानून को लेकर ये विचार कीजिए कि लोगों के लिए उसे मानना क्यों जरूरी है। तो इसका आंसर है कानून के अनुसार मेडिकल स्टोर के लिए लाइसेंस लेना आवश्यक है। यदि कोई व्यक्ति बिना लाइसेंस के मेडिकल स्टोर चलाते हुए पकड़ा जाता है तो उसे जेल की सजा काटनी पड़ती है।
अगला प्रश्न है, आपके यहाँ जिस प्रकार की शासन व्यवस्था है उसके स्थान पर आप कैसी शासन व्यवस्था चाहेंगी और क्यों? तो इसका आंसर है, हमारे देश में लोकतंत्रीय शासन प्रणाली है और हम इसी प्रकार की शासन व्यवस्था चाहेंगे, क्योंकि भारत एक विशाल देश है और यहाँ विभिन्न जातियों, धर्मों, भाषाओं के लोग रहते हैं। अतः सभी लोगों को शासन में भागीदारी के लिए लोकतंत्रीय शासन व्यवस्था ही अच्छी है। आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।